कौल अगर कोई लगशे लेकर पढ़ने केम नियां है अगर कोई लगशे लेकर पढ़ रहे हो तो इसका एक नियामे के पुरी जिंद्गी पढ़ते दो वहुगे तो बगवान की प्रक्ति नहीं है पर लगशे की 40 पढ़ रहे हुए उसकी मूर्थी इसका फोटोs आपके सामने होना चाहिए एक घीका दिया अगर हनुमान 40 पढ़ रहे हो तो यह है तो हनμαनog50 का पाट्त करो तो तिल्ली के तिल का तिया रखो लागर काली तिल के तेल का धिया तिल का धिया पृजवान 쉬 के सामने आसन बिछा कर बहुत तकलिफ है तो 3 पाट प्रक्तिक तिन करो और एक असन से जितने समय नो बजे अगर आप बेटते हो पाट करने तो 9 बजे ही बेटना है 11 दिन तक प्रती दिन 3 पाट रोज करो एक पानी का लोटा कलश, तामबे का जल अठाथ, तामबे का लोटा हो, इस्टिल का लोटा हो तुमारे पास जो कलश हो उसमें जल भरकर एक सिक्का उसमें पटक कर एक लोटा कर, प्लेट से ढख कर रख दो और प्रती दिन बस ताइम पर बेट कर पाट करो 11 दिन पूर्ण होंगे, जिस कामना से आपने पाट करा है बस वो सिक्का वो लोटा कलश में से निकाल लो जल का अच्चमन करो और जिस काम के लिए करा है, वो जल उस प्रयोग में ले लो किसी से बात करने जाना है, तो वो जल भी कर जाईए कोई से हाथ मिलाना है, तो वो सिक्का वो लोग अपने हाथ में रख अपने साथ हो श्री हनमान जी महाराज का प्रागट हुआ कोई वेपार नहीं चलता हो, लिक्कात आ रही हो, तो हनमान जी के, दूसरे नंबर का भाई गतिमान का इसमन करो, हनमान जी के, उल्टे पाउं का सिंदूर लाकर गतिमान ले पर सवस्तिक बना दिया जाए गतिमान गष्झा ट्रम ले लागत पंचमुकी हनमान का एक इस्मरण पंचमुकी हनमान का एक भाव जैसे बहुत ज्यादा तकलीफ अगर विक्विक हो गई है बहुत कश्टमें जीवन चल जो हार गए हर जगासे और तकलीफ में जीवन चल रहा है पंचमुकी हनमान का एक शिव महापुराण का और इसकंद पुराण का एक बड़ा सुन्दर मंत्र है उस मंत्र को आप सब एक पार मरे साथ में बोलें ओम नमूम हनुमते रुद्र अवताराय सर्व शत्रू संगारणाय सर्व रोप हराय सर्व वशीकरणाय रामदूताय स्व पाहा बस इस मंत्र को हाथ में काली तिल लेकर एक जो लेकर और गूगल लेकर थोड़ा सा इसमें गाय का घी डालकर कंडे को या अगनी को जलाकर इस मंत्र का ग्यारा बार 21 बार जाब करकर अपनी कामना करकर छोड़ दीजिए कैसा भी रोग हो बिमारी हो पश्ट हो हेलो सर मुझे मेरे एक्स के बारे में पूछना था कि मैं ही उसके बारे में सुद्धा रहे हो या नोकरी करने के लिए और लगी नहीं बहुत तकलीप पा रहे हो सरवी सी नहीं बहुत कश्ट में हो गया तो निवेदन तरूंगा पांच पीपल के पत्ते पर बेसन के पांच लड़ू घर में बने हो गाई के घीके पांच लड़ू रख लो उस लड़ू के बीचो भी एक आटेटा दिया और उसमें तिली का तिल डालकर इसी मंत्र का प् समर्ण करकर पंच मुकी हनमान का भूतेश्वर जो मंत्र है वसुक्त देए लिए नहीं दे रहा हाँ जोड़ लिया सब कुछ कर लिया नहीं दे रहा तो हर्मान जी के तीसरे नंबर का भाई रतीमान रतीमान का नाम लीजिए लाल संदूर से जोगती पैसा लेकर गया उसक रतीमान का नाम लेकर छोड़ दीजिए पंदरा दिन में रतीमान एसी उतवरी मानत मचाता है कि उसको हाथ जोड़तर वो फुट्वोन लगातर बियतर में पेसा लुटा तूँका अरपी मान का इसमन्ण को नहीं चलता हो लिक्का रही हो और मान जी के दूसरे नंबर का भ विखतर लेख तक तीन करो और एक आशन से जितने समय नो बजे अगर आप बेटते हो पाट करने तो नो बजे ही वेट दो कि 11 तक प्रती दिन टीन पर्ट रोज करो एक पानी का लोटा कलश थांवे जल आठा तामबे का लोटा हो इस तील का लोटा हो तुमारे बाद जो प्रश उसमें चल भरतर एक सिक्का उसमें पठकर एक लोंग पठकर आपकर प्रती दिन बस पाइम पर बेट कर पाट करो ग्या ने में खेक। झाली जावर कि नियार ने में कोई जोगी जाए… एब रापकर हो आपकारहिए। और मिले। उसके मिलन में तेरी नहीं होुआ। पके मिलने में पुण नहीं हो इस जडाए लेकलो आजद। कविकर यह दूदा खेट आखिए। तकलिफ आगे है तो लाल चंदन को भिसकर उस लाल चंदन का लेपन बगवान शंकर पर करकर फिर पानी ज़िए अगर कोई संकट भारी ओनी कर दो अगयार्रा साल का का इक अटारा साल ओगाए थीपास आप अधाले वाए वाल चंदन का लेपन करना प्राणाउं करो यद कैसे दोनों पक्ति नीचे वाल्य है तो नीचे की नीचे की वीच वाली प्रपी लाखनन लगाकर ड़ाके शिविलिं को समर्धित करिए बाबा प्रतना करो पर नतो एक बाठना करें चीसाल हो गाए तीस साल हो गए संतान नहीं तो पहले जल सेवीजी कराना अभिशेक कर आकर बद कर जलका आचनन करने के बाद हाथ आथ को खासा करना द प्रियोग अशोख सुन्भरी वाली जगापर साथ बिंदी लाल चन्दन की लगाए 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 बिंदी कर दिया लगाए बेल पर चिके नीचे बाबास भी तन कर रूप बार आकड़े के पत्ते की जो माला होती है यह माला कारी की सिद्धी के लिए थी होती है इसमें एक एक आकरे के पत्ते पर सीता राम लिखा जाता है मात्र एक पत्ता यहाई जिस पत्ते पर सीता राम नहीं लिखा जाए एक सो आज पत्ते में से एक पत्ता बस उस पत्ते को हतेली में रखकर उल्टा हाथ आपको रखना है और अपनी कामना करकर उस पत्ते को बांदेना है यह जरू भी नहीं है कि 25 के बाद बंदो, 50 के बाद बंदो, या 100 के बाद बंदो, आपकी मर्जी पढ़े, उस खाली पत्ते को कहीं पर भी बंद दीजिए, और उस माला को अपनी कामना करकर, श्री हनमान जी महराज को समर्पित कर दीजिए माराज, इसके लिए कोई तीथी, महिना या तीन महिना इससे जादा नहीं जाएगा, वो कामना बाबा पूरी परेगा, क्योंकि शिव और हनमान यह सब एक ही सुरूप,